हेलो फ्रेंड्स, मैं मनदीप स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में फुल ब्लाउज़ का ट्यूटोरियल मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी और ये एक डिज़ाइनर ब्लाउज़ है थर्टी टू साइज़ का। अगर आप इस डिज़ाइन को अपने ब्लाउज़ के लिए बनाते हैं तो आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग मेज़रमेंट लेके इसे बना सकते हैं और इस नेक को आप अपनी कुर्ती या ड्रेस में भी बना सकते हैं। देखिए, अगर आप इस ब्लाउज़ को बोट नेक पे बनाते हैं तो आप बोट नेक का मेज़रमेंट लीजिएगा, क्योंकि ये जो डिज़ाइन मैं बना रही हूँ ये आप डीप नेक और बोट नेक दोनों पर ही आसानी से बना सकते हैं। तो मैं इसे डीप नेक पर बना रही हूँ बत्तीस साइज़ के लिए। आप अपने साइज़ के हिसाब से मेज़रमेंट लेकर इसे आसानी से बना सकते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे बैक पार्ट की cutting. तो यहाँ पर देखिए, टोटल लंबाई रखी है मैंने बैक पार्ट की चौदह इंच। मैं इसे प्रिंसेस कट पर बना सक बना रही हूँ। आप किसी भी टाइप के पैटर्न के साथ इसे बना सकते हैं फ्रंट के लिए। यहाँ पर देखिए, मैंने इसमें शोल्डर रखे हैं साढ़े पाँच इंच की, क्योंकि ऊपर की तरफ मैं कॉलर लगाऊंगी और मैंने इसे स्लीवलेस पर रखा है। आप स्लीव्स लगाकर भी बना सकते हैं। शोल्डर इसमें रखने हैं आपको बत्तीस साइज़ के लिए साढ़े पाँच इंच, आर्म होल रखिएगा साढ़े पाँच inch, shoulder in arm hole साढ़े पाँच लेंगे फाइव पॉइंट फाइव इंच और गले की विड्थ रखूँगी मैं यहाँ पर इसके लिए पौना तीन इंच, आप ढाई इंच भी ले सकते हैं। यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग लेंगे हम आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे इसमें मार्जिन के लिए। बैक हुक का ब्लाउज़ है, आप चाहें तो आधा इंच का यहाँ पर लूजिंग ले सकते हैं चेस्ट में। और यहाँ पर देखिए कमर का मेजरमेंट लेना है, कमर छब्बीस इंच है, उसका चौथा भाग लेंगे साढ़े छः इंच, डेढ़ इंच एक्स्ट्रा मार्जिन और एक इंच एक्स्ट्रा और लिया है मैंने कमर की प्लेट्स के लिए। गोलाई कर लेंगे इस तरीके से, सवा एक इंच पर आर्म होल की गोलाई देनी है और इसे कट कर लेना है। तो देखिए बैक पार्ट की मार्किंग मैंने पूरी कर ली है और अब मैं इसे कट कर रही हूँ। बैक पार्ट को मैंने अस्तर पर cutting कर लिया है। इसके बाद हमें लेना है फिर से अस्तर वाला फैब्रिक और इसे मैंने इस तरीके से यहाँ पर रख लिया है। बैक ओपन में बना रही हूँ। अगर आप बोट नेक पर बना रहे हैं तो आधा इंच आप एक्स्ट्रा लीजिएगा हाई हुक की पट्टी के लिए। मैं इसे डीप नेक पर बना रही हूँ तो मैंने नहीं लिया है, डीप नेक में एडजस्ट हो जाता है, पर अगर आप पीछे गला छोटा रख रहे हैं तो आपको आधा इंच एक्स्ट्रा लेना ज़रूरी है हाई हुक की पट्टी के लिए। कपड़े के बंद भाग को मैंने अपनी तरफ ही रखा है। फ्रंट पार्ट का cutting कर रही हूँ। शोल्डर साढ़े पाँच ही लेने हैं, आर्म होल भी साढ़े पाँच ही ले, लेने हैं आपको यहाँ पर। चेस्ट का चौथा भाग रखा है आठ इंच और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा बढ़ाया है मार्जिन के लिए। मार्जिन भी आप दो दो से ढाई इंच तक आप ले सकते हैं अपने ब्लाउज़ के लिए।
कमर का फोर्थ पार्ट ले लेंगे। कमर है छब्बीस इंच, उसका चौथा भाग लिया है साढ़े छः इंच। चेस्ट और फिटिंग की लाइन आपको मिला लेनी है। अब एक्स्ट्रा मार्जिन बढ़ाएंगे प्रिंसेस कट के लिए, तो मैंने यहाँ पर ढाई इंच पर बढ़ाया है। ऊपर से लेना है आपको एक इंच, दो से ढाई इंच आप मार्जिन एक्स्ट्रा लीजिएगा, क्योंकि प्रिंसेस कट का जब हम बीच में से कटिंग करते हैं तो साइड में हमारा कपड़ा छोटा हो जाता है, तो इसके इसे बढ़ाने के लिए हमें एक्स्ट्रा मार्जिन लेना होता है। और फ्रंट पार्ट की टोटल जो लेंथ है वो रखी है मैंने यहाँ पर पंद्रह इंच। जब भी आप प्रिंसेस कट का पार्ट कटिंग करें, पहले मैं आधा इंच एक्स्ट्रा लेती थी, पर मैं अब एक इंच एक्स्ट्रा लेती हूँ, जिससे कि इसमें बहुत ही अच्छा फ्रंट और बैक का पार्ट हमारा बहुत ही बराबर आता है। तो आप भी एक इंच एक्स्ट्रा लीजिएगा। गले की चौड़ाई रखी है पौना तीन इंच और गले की लंबाई साढ़े पाँच इंच ली है। आप अगर छोटा चाहें तो पाँच इंच भी रख सकते हैं और बड़ा चाहें तो छः इंच भी ले सकते हैं। मैंने रखी है साढ़े पाँच इंच। इसे देखिए आपको इस तरीके से शेप दे देना है, ऊपर की तरफ मिला देना है जैसे मैंने बनाया है। तो अगर आपको इसमें पेपर पेस्टिंग नहीं लगाना है तो आप इसी तरीके से गले को कट करके पलट के भी बना सकते हैं। प्रिंसेस कट की कटिंग के लिए विड्थ में तीन इंच पे मार्क किया है और ऊपर से देखिए टक्स पॉइंट रखेंगे दस इंच। आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग टक्स पॉइंट लीजिएगा, नौ या दस इंच पे जितना भी आता है। मैंने यहाँ पर दस इंच पे मार्क किया है और यहाँ पर देखिए मैंने इस तरीके से यहाँ पर लाइन बना दी है। अब हमें यहाँ पर इसे मिला देना है। टक्स पॉइंट आप अपने साइज़ के अकॉर्डिंग नाप कर लीजिएगा बॉडी से। और यहाँ पर देखिए विड्थ में लिया है मैंने डेढ़ इंच और लंबाई में भी डेढ़ इंच लेकर इसे इस तरीके से मिला दिया है। तो प्रिंसेस कट का मार्किंग मैंने यहाँ पर पूरा कर लिया है। तो लेंथ में हमने जो एक इंच बढ़ाया था उसे हमें कमर की तरफ से इस तरीके से मिलाना होता है, जिससे कि हमारा बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों बराबर रहे। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे साइड में से कटिंग कर लिया है और अब हम कटिंग करेंगे प्रिंसेस कट वाले पार्ट को। तो जैसा शेप हमने बनाया हुआ है इसे कट कर लेंगे। और आर्म होल की जो गोलाई है वो मैंने अभी कट नहीं की है, वो मैं स्टिचिंग के समय पर करूँगी। और ये डीप नेक है तो इसमें गहराई हम ज़्यादा कटिंग नहीं करेंगे। बैक का गला जो है वो आप अपने हिसाब से बना सकते हैं इस डिज़ाइन के अंदर। तो मैं बना रही हूँ सिंपल वी शेप। जैसा मैंने आपको बताया कि इसमें आप बोट नेक का डिज़ाइन भी दे सकते हैं, पर आपको शोल्डर और आर्म होल का मेजरमेंट ध्यान रखना होगा। अगर आप इस डिज़ाइन को बोट नेक के हिसाब से बनाते हैं तो आपको शोल्डर और आर्म होल का मेजरमेंट भी बोट नेक के हिसाब से ही रखना होगा। इसमें मैंने दिया है सिंपल वी गला। अब मैं इसे मेन फैब्रिक पर कट कर रही हूँ।
ये देखिए, सारे ही पार्ट मैंने मेन फैब्रिक पर कट कर लिए हैं। इसके बाद मैंने लिया है पेपर पेस्टिंग। अगर आपको पेपर पेस्टिंग नहीं लगाना है तो भी आप गले को बना सकते हैं सिलाई लगाकर पलटाकर। तो जैसा मैं इसमें cutting कर रही हूँ, आप डायरेक्ट कपड़े पर भी इसका cutting कर सकते हैं। विड्थ पौना तीन इंच, लंबाई साढ़े पाँच इंच, यहाँ से भी पौना तीन इंच पे एक चौकोर बॉक्स बना लेंगे। ये देखिए, और सिंपल हमें इस लाइन को इस लाइन पे मिला देना है। तो ये मार्किंग मेरी हो गई है और इसके बाद हमें बाहर की तरफ एक इंच एक्स्ट्रा ले लेना है पेपर पेस्टिंग को और इसे cutting कर देना है। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो गला है वो cutting हो चुका है। बीच में से इस डिज़ाइन को हम इस तरीके से कट करेंगे। ऊपर की तरफ से आपको इसे cutting करना है। तो जब आप इसे कट कर लेंगे तो ये देखिए इसका जो शेप है वो एम जैसा दिखेगा। तो cutting मेरी पूरी हो गई है। अब मैं आपको बता रही हूँ इसका स्टिचिंग आपको कैसे करना है। सबसे पहले देखिए मैंने ये जो पार्ट है हमारा इसे अस्तर के ऊपर अटैच कर दिया है। आप प्रेस से चिपकाना चाहें इसे तो चिपका भी सकते हैं फैब्रिक के ऊपर। मैं इसे सिलाई लगा रही हूँ। दोनों तरफ से अच्छे से मैंने सिलाई लगा दी है। अब साइड से हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। तो फैब्रिक को मैंने cutting कर दिया है। इसके बाद हम कर लेंगे इसे फोल्ड। तो साइड से देखिए फैब्रिक को हम फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से। अच्छे से फिनिशिंग के साथ इसे फोल्ड कर लेना है और इसे देखिए हमें डबल फोल्ड करते हुए सेंटर में मार्किंग कर लेनी है। चौक से यहाँ पर मार्किंग कर लेंगे, देखिए इस तरीके से। मार्किंग कर लेने के बाद अब हमें इसे अटैच करना है। तो अटैच करने से पहले अस्तर और मेन कपड़े को साथ में जोड़ लेंगे। ये देखिए चारों तरफ से अच्छे से फिनिशिंग के साथ हम इसका सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगाकर मैंने इसे पूरा कर लिया है। इसके बाद मैं cutting कर रही हूँ साइड से एक्स्ट्रा फैब्रिक को। तो ये फैब्रिक हम कट कर लेंगे और इसे अस्तर के बराबर से कर लेंगे। अब देखिए मैं यहाँ पर इसे डबल करते हुए सेंटर में एक छोटा कट लगा रही हूँ। चौक से आप यहाँ पर मार्किंग कर लीजिएगा गले को अटैच करने के लिए। तो अब मैं यहाँ पर गले को रख रही हूँ। सेंटर में एक छोटा सा कट आपको ऊपर की तरफ लगा लेना है और सेंटर मार्क से सेंटर मार्क मिलाते हुए इस तरीके से आपको यहाँ पर इसे अटैच कर देना है। तो मैंने आधी दूरी पे सिलाई लगाई है। इसके बाद देखिए हमें क्या करना है, यहाँ पर पूरी मार्किंग कर देनी है क्योंकि यहाँ पर भी हम सिलाई लगाएंगे। और इसके बाद हमें यहाँ पर सिलाई लगानी है। तो पेपर पेस्टिंग से बिल्कुल चिपकाते हुए आप इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगाइएगा।
दोनों तरफ अच्छे से मैंने यहाँ पर सिलाई लगा दी है और इसके बाद देखिए एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। तो ये जितना भी बीच का फैब्रिक था वो मैंने कटिंग कर दिया है। साथ में यहाँ पर आपको छोटे कट ज़रूर लगा देने हैं ताकि गला जो है वो आसानी से अंदर की तरफ फोल्ड हो जाए। अब देखिए इसे पलट करके हमें सीधा करना है। तो यहाँ पर हम फैब्रिक को पलटेंगे और गले को अच्छे से बाहर की तरफ निकाल लेंगे। कोई भी नोक वाली चीज़ से आप इसे हल्का हल्का प्रेस करेंगे तो सेंटर का जो पॉइंट है वो बाहर की तरफ आ जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर गले को अच्छे से फिनिशिंग दे दी है और इस पर मैंने प्रेस भी कर ली है। प्रेस करने से गला बहुत ही अच्छी तरीके से बैठ जाता है, तो आप इस पर प्रेस ज़रूर लगा लें गले पर। नेक के ऊपर अब हमने एक फिनिशिंग की सिलाई लगा देनी है। तो इस तरीके से सिलाई लगाने से भी गले में बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आ जाएगी। तो देखिए नेक हमारा बन के तैयार हो गया है और इस पर बहुत ही सिंपल तरीके से कॉलर भी अटैच कर लेंगे जो बहुत ही अच्छी लगेगी। यहाँ पर देखिए मैं प्रिंसेस कट वाला पार्ट भी अटैच कर रही हूँ। तो एक तरफ का जो पार्ट है वो मैं आपको स्टिच करके दिखा रही हूँ, दूसरी तरफ का भी आपको इसी तरीके से तैयार कर लेना है। पहले आपको दोनों पार्ट को आमने सामने की तरफ रखना है और फिर ही सिलाई लगानी है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देंगे। तो देखिए दोनों पार्ट मैंने तैयार कर लिए हैं और इसके बाद हमें इसे अटैच करना है ब्लाउज़ के साथ। तो नीचे की तरफ से मैं इसे ऊपर की तरफ अटैच कर रही हूँ, आप भी नीचे से ही अटैच कीजिएगा। ऊपर अगर कोई भी भाग बड़ा छोटा होता है तो आप उससे शेप देकर कटिंग कर सकते हैं। एक पार्ट मैंने अटैच कर लिया है, अब मैं दूसरा पार्ट अटैच कर रही हूँ। तो देखिए यहाँ से इस पार्ट को भी हमने अटैच कर लेना है। दूसरे वाले पार्ट को भी मैंने अटैच कर दिया है। अब हमने इसका आर्म होल का शेप देना है। तो आधा इंच से भी थोड़ा कम हम यहाँ पर कटिंग करेंगे क्योंकि डीप नेक है। अगर आप बोट नेक पर बना रहे हैं तो पौना एक इंच पे गहराई करके आप कट कीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर दोनों तरफ से कटिंग कर दिया है और यहाँ पर सिलाई भी लगा दी है। तो इतना भाग कंप्लीट करने के बाद देखिए आपको क्या करना है, इसे डबल करते हुए अच्छे से चेक करना है कि कहीं से कोई पार्ट आपका बड़ा छोटा तो नहीं हो रहा है। फिटिंग लगाने से पहले ये बहुत ही ज़रूरी होता है, नीचे से और ऊपर से हम बराबर करके इसे कटिंग कर लें। कटिंग भी अगर आप कर रहे हैं तो थोड़ा आप देख कर करें, क्योंकि मुझे प्रैक्टिस है। अगर आप बिगनर्स हैं तो थोड़ा ध्यान से कट करें कि आपका ब्लाउज़ का लंबाई ज़्यादा कट ना हो, बराबर से ही उसका लेंथ सही रहे।
और अगर आप बिगनर्स हैं तो ब्लाउज़ में मार्जिन आप हमेशा दो से ढाई इंच लेकर रखें, क्योंकि डेढ़ इंच मार्जिन थोड़ा कम रहता है। मैं डेढ़ इंच पर रखती हूँ, आप हमेशा दो से ढाई इंच पर ही मार्जिन रखें ताकि कभी आपको ब्लाउज़ को टाइट या लूज़ करना हो तो प्रॉब्लम ना हो। यहाँ पर देखिए मैंने फ्रंट पार्ट रेडी कर लिया है। अब मैं आपको इसका कॉलर बता देती हूँ। कॉलर के लिए आप पट्टी लीजिएगा, अगर पट्टी छोटी है तो आप इसमें जोड़ लगा सकते हैं जैसे मैंने लगाया है। और इसी के साथ मैं अस्तर का कपड़ा भी ले रही हूँ। इसमें मैं पेपर पेस्टिंग नहीं लगाऊंगी, आप चाहें तो पेपर पेस्टिंग लगा सकते हैं। ये देखिए पट्टी की जो विड्थ है वो रखी है मैंने यहाँ पर। लंबाई जो है इसकी वो साढ़े पंद्रह इंच है और चौड़ाई जो है इसकी वो सवा तीन इंच पे है। आप अपनी पसंद से इसे, इसकी जो विड्थ है वो आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा करके ले सकते हैं, जो कॉलर की हम लेंथ रखते हैं। यहाँ पर देखिए इसकी जो गोलाई आएगी कॉलर की, जो यहाँ पर विड्थ रहेगी कॉलर की, वो आप अपने गले के हिसाब से मेज़र करके लीजिएगा। तो आप इंच टेप से नाप सकते हैं अपने गले का जो राउंड होता है, और आप इसे थोड़ा सा बढ़ाकर भी ले सकते हैं क्योंकि ये हुक के हुक के ज़रिए एडजस्ट हो जाता है। तो एक आधा से एक इंच कॉलर की लंबाई आप बढ़ाकर ही लीजिएगा। यहाँ पर देखिए आपको क्या करना है, इसे अस्तर के साथ जोड़ लेना है। उसके बाद इसे एक तरफ से बंद करते हुए आपको सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने इस कॉलर की लंबाई जो है वो नाप कर ली है। आप अपने गले के हिसाब से नाप कर ही कटिंग कीजिएगा। तो इसे हम पलट के सीधा करेंगे। तो इस तरीके से देखिए आपको इसे पलटना है। सिलाई मैंने लगा दी है, एक तरफ से इसे खुला रखा है मैंने पलट के सीधा करने के लिए। पलट के मैंने इसे सीधा कर लिया है और इसका कॉर्नर आपको निकाल लेना है। तो कोई भी नोक वाली चीज़ से आप इसका कॉर्नर निकाल लीजिएगा। मैंने यहाँ पर सुई की मदद से कॉर्नर को निकाला है और एक बार आप इस पर भी प्रेस कर लीजिएगा तो ये बहुत ही अच्छी तरीके से सेट हो जाएगी। ये देखिए हाथों से फिनिशिंग देना है और फिर प्रेस भी कर लेंगे तो अच्छा रहेगा यहाँ पर। अब देखिए मैं इसके ऊपर एक सिलाई भी लगा देती हूँ जिससे कि कॉलर अच्छे से बैठ जाए। तो कॉर्नर की एक सिलाई लगा दी है और जो लास्ट वाला पार्ट हमारा खुला हुआ था इसे भी अंदर की तरफ कर देना है फोल्ड करते हुए, ताकि यहाँ पर भी फिनिशिंग अच्छी दिखे। तो मैंने इसे अंदर की तरफ फोल्ड कर दिया है और यहाँ पर इसे लॉक कर दिया है। जहाँ पर भी आप सिलाई को उतारते हैं वहाँ पर आप सिलाई को पक्का ज़रूर कर दीजिएगा। यहाँ पर देखिए इस कॉलर का करेंगे सेंटर मार्क। सेंटर मार्क करने के बाद आपको जो बीच वाला इसका डिज़ाइन है जिसका नोक निकला है वहाँ पर आपको इसे पक्का कर देना है। तो बस इतना ही करना है जिससे कि ये कॉलर जो है वो गले के साथ अटैच हो गई है। और इस तरीके से देखिए आप इसे पहन सकते हैं।
ये देखिए, और पीछे का जो गला रहेगा वो डीप गला है। तो बस ये जो पैटर्न है इसका फ्रंट का वो पूरा हो गया है। अब मैं आपको इसका बैक साइड भी बता देती हूँ। तो यहाँ पर आप हाई और हुक की पट्टी, जहाँ पर मैंने पिन लगाई है वहाँ पर आप हाई और हुक की पट्टी अटैच कर सकते हैं। तो देखिए ये जो पैटर्न है इसका ये इस तरीके से आ रहा है। वैसे तो ये डिज़ाइन एकदम लेटेस्ट नहीं है, थोड़ा पुराना हो चुका है, पर अभी भी ये डिज़ाइन चल रहा है। मैंने इसके वीडियोस देखे हुए हैं, इंस्टाग्राम पर भी ये वाला डिज़ाइन अभी चल रहा है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, अच्छा लगेगा ये डिज़ाइन। और अगर आप बनाते हैं तो मुझे इंस्टाग्राम पर फ़ोटो सेंड कर सकते हैं इसका। और यहाँ पर देखिए मैंने इसे पिन के साथ अटैच कर दिया है। बैक नेक में भी अगर आप फिनिशिंग के लिए पेपर पेस्टिंग लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। मैं इसे सिंपल सिलाई लगाकर ही पलट रही हूँ। तो पहले मैंने इसे सिलाई लगा दी है और फिर छोटे कट यहाँ पर लगा लेंगे। तो बैक साइड में मैंने आधा इंच हाई हुक की पट्टी का नहीं लिया है। अगर आपका गला छोटा है तो आप ज़रूर लीजिएगा आधा इंच एक्स्ट्रा हाई हुक की पट्टी के लिए। और अगर डीप गला होता है तो आपका इसी में एडजस्ट हो जाता है, जहाँ पर हम कमर में साइड में एक्स्ट्रा मार्जिन लेते हैं एक इंच का। यहाँ पर देखिए मैंने गले को अच्छे से पलट लिया है, हाथों के साथ इसे फिनिशिंग दे दी है। ऊपर से एक सिलाई लगा देंगे। तो इस पार्ट में मैं कमर पट्टी नहीं लगा रही हूँ, मैंने एक इंच इसी में एक्स्ट्रा ले लिया है। ये देखिए नीचे जो किनारी वाला पार्ट है इसे ही मैं अंदर की तरफ फोल्ड कर दूँगी। तो आप भी ऐसा कर सकते हैं। अगर एक्स्ट्रा कपड़ा होता है तो नीचे आप एक्स्ट्रा मार्जिन छोड़ दीजिएगा एक से डेढ़ इंच का और इसे ही फोल्ड कर दीजिएगा। तो सबसे पहले हमें सिलाई चारों तरफ लगा देनी है फिनिशिंग के साथ और फिर एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके निकाल देना है। सभी तरफ से एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को कटिंग कर लेंगे। अब हमें कमर में प्लेट्स अटैच करनी है। तो सेंटर से कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर आपको चार इंच की लंबाई में प्लेट्स लगानी है। ऊपर की तरफ चार इंच आएगी और ये नीचे भी देखिए प्लेट्स हैं, तो ये प्लेट्स अंदर की तरफ चली जाएगी इस तरीके से। तो आपको जितना फोल्ड करना है आप इतना पहले यहाँ पर इस तरीके से क्रिस बना लें और फोल्ड आपको एक जैसे ही करना है। आप चाहें तो पहले पिन लगा लें या प्रेस कर लें। तो देखिए बहुत ही अच्छा इसमें फिनिशिंग आ गया है। आप चाहें तो नीचे की तरफ एक सिलाई और लगा सकते हैं। तो ये पार्ट मेरा रेडी हो गया है। अब मैं कर रही हूँ इसे बीच में से कट। कट करने के बाद हम इस पर एक एक सिलाई लगा देंगे और अब आप इसके ऊपर हाई और हुक की पट्टी अटैच कर सकते हैं। हाई हुक की पट्टी आप अपनी पसंद से किसी भी तरफ लगा सकते हैं। हाई की पट्टी के साथ मैंने अस्तर को अटैच कर दिया है, ये देखिए। और पट्टी की चौड़ाई रखी है मैंने यहाँ पर ढाई इंच की, 2.5 इंच, दो इंच, दो इंच भी आप रख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैंने चौक से मार्किंग कर दी है, इतनी दूरी पे मुझे पट्टी को अटैच करना है।
पट्टी को मैंने नीचे की तरफ रखा हुआ है, फिर एक सिलाई मैंने इस तरीके से लगा दी है। अब इसे अंदर की तरफ करते हुए पलट लेंगे और ऊपर और नीचे की तरफ सिलाई लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से दोनों तरफ के कॉर्नर्स अच्छे से निकाल लेंगे। अब जो मार्जिन है इसे अंदर की तरफ करते हुए ऊपर से एक फिनिशिंग की सिलाई लगा देनी है आपको। तो देखिए मेरी हाई की पट्टी रेडी हो गई है। इसके बाद अब मैं हुक की पट्टी तैयार कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने हुक की पट्टी लगा ली है। आपको जिस तरफ से भी जमता है हुक लगाना, आप उस तरफ हाई और हुक की पट्टी अपनी पसंद से लगा सकते हैं। तो ये पार्ट मेरा रेडी हो गया है। इसके ऊपर लगाकर आप इसे बराबर से चेक कर लें। तो देखिए फ्रंट और बैक पार्ट मेरा रेडी हो गया है और अब मैं कर रही हूँ इसका शोल्डर अटैच। तो यहाँ पर हमें रखना है ऊपर आधा इंच का मार्जिन लेते हुए शोल्डर को अटैच करना है। शोल्डर पे आप डबल सिलाई ज़रूर लगा लें और इसके बाद देखिए दोनों तरफ से बराबर कर लेंगे इसे। अब आपको मैं बता रही हूँ कि एक्स्ट्रा फैब्रिक कैसे निकालना है। तो मेन फिटिंग लगाने से पहले भी आपको एक्स्ट्रा कपड़े के पार्ट को निकालना होता है। सबसे पहले आप सेंटर मार्क कीजिए फ्रंट पार्ट का और यहाँ पर हम रखेंगे अपने बैक पार्ट को सेंटर में। इसके बाद आपको यहाँ पर बराबर करके चेक करना है। तो ये एक्स्ट्रा पार्ट निकल रहा था मेरा बैक साइड का, क्योंकि हम एक इंच एक्स्ट्रा लेते हैं तो कहीं पर एक्स्ट्रा निकल जाता है यहाँ पर मार्जिन, तो इसे भी आप कट कर लें। और आ, मैंने यहाँ पर मेज़र नहीं किया है क्योंकि मुझे हैबिट है cutting करने की। यहाँ पर आप पहले मेज़रमेंट ले लें इंच टेप से, उसके बाद ही cutting करें क्योंकि एक्स्ट्रा मार्जिन cutting नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देखिए मैंने इसे कट कर लिया है और अच्छे से इसकी फिनिशिंग कर ली है। कपड़े के एक्स्ट्रा मार्जिन को कट, एक्स्ट्रा जो कपड़ा था उसे मैंने कट करके निकाला है। इसके बाद मैं आर्म होल पे यहाँ पर पट्टी लगा रही हूँ। पट्टी को मैंने क्रॉस में cutting किया है। अगर आप इस ब्लाउज़ में स्लीव्स अटैच करना चाहें तो स्लीव्स भी आप लगा सकते हैं, बलून स्लीव्स लगा सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छा लुक आएगा। पफ स्लीव्स लगा सकते हैं या जो भी अभी लेटेस्ट में डिज़ाइन चल रहा है स्लीव्स का वो आप यहाँ पर बनाकर लगा सकते हैं। मैंने इसे स्लीव लेस पर बनाया है। अगर आप इसमें स्लीव्स लगाते हैं तो स्लीव्स का मेज़रमेंट, इस ब्लाउज़ का जो मेज़रमेंट है वो सेम रहेगा, मेज़रमेंट को आपको चेंज नहीं करना है। तो मैंने यहाँ पर पट्टी अटैच कर दी है। देखिए पट्टी को फोल्ड कर दिया है। फोल्ड करने से पहले पट्टी पे आप कट ज़रूर लगाएं ताकि आसानी से और फिनिशिंग के साथ पलटे अंदर की तरफ। तो आप देख सकते हैं शोल्डर पे बहुत ही अच्छी फिनिशिंग आई है। और अब मैं इसकी दूसरी तरफ पर भी पट्टी अटैच कर रही हूँ।
तो देखिए दोनों तरफ के आर्म होल्स पे मैंने फिनिशिंग कर ली है और इसके बाद मैंने इसे यहाँ पर साइड से सिलाई भी लगा दी है। तो सिलाई हमें पहले उल्टी तरफ लगानी है। ये देखिए दोनों पल्लों को मिलाते हुए सिलाई दोनों तरफ मैंने अच्छे से सिलाई लगाकर इसे पूरा कर लिया है। ये देखिए इस तरफ से भी मैंने सिलाई लगा दी है। और अब हमने करना है इसका चेस्ट और वेस्ट का चौथा भाग। तो सबसे पहले हम सेंटर में एक मार्किंग करेंगे, उसके बाद चेस्ट का चौथा भाग लेंगे। यहाँ पर फोर्थ पार्ट लिया है आठ इंच और नीचे से लिया है साढ़े छः इंच। इसे लाइन ड्रॉ करके हमने मिला देना है और सेम इसी तरीके से दूसरी तरफ भी फिटिंग का निशान मार्क कर लेंगे। मार्किंग कर लेने के बाद हमने सिंपल फिटिंग की यहाँ पर सिलाई लगा देनी है दोनों ही तरफ अच्छे से। आप दो तीन सिलाई पास में और लगा सकते हैं, मैंने एक एक ही लगाई है यहाँ पर। शोल्डर को पीछे करके आप एक शोल्डर पे सिलाई भी लगा सकते हैं। मैंने शोल्डर का जो मार्जिन है इसे पीछे करते हुए सिलाई लगा दी है दोनों तरफ से। ये देखिए, ताकि ये मार्जिन बाहर की तरफ ना दिखे। तो मेरा ये ब्लाउज़ का डिज़ाइन बन करके पूरा हो गया है। तो ये था फ्रेंड्स मेरा आज का Blousedesign। आप लोगों को कैसा लगा है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर इस तरीके के डिज़ाइन और देखना चाहते हैं तो कमेंट कीजिएगा। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।